हर्याना की हर अप्टीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV हर्याना नियूज हमें लगता है कि 2025 तक हम नियू एजूकेशन पॉलिसी अपने पूर रोख से लागू कर देंगे हलाकि देश वर में इसका टार्गेट 2030 रखा गया लेकिन हम पाँच साल पहले ही इस पॉलिसी को लागू कर देंगे और इसके अंदर यानि बच्पन तीन साल से लेकर के और हाईर एजूकेशन के लेबल तक एक बहुत ही समनुए तरीके से और सारी एजूकेशन को किस परकार दिया जाए ताकि एजूकेशन रोजकार प्राग बने संसकार ख्षम बने और एजूकेशन में रिसर्च के नाते से भी बहुत चीज़ें जोड़ी गई है ताकि हर समय होने वाले जो युगांत कारी परिवर्तन होते हैं उनको शिक्षाक शेतर के अंदर कैसे कैसे जोड़ दिया जाए तो ऐसी बहुत से चीज़ें की गई है नए पहलू के नाते से अभी दो इनुवस्टी में पुर्प्षेतर इनुवस्टी और रोतव इनुवस्टी उसके अंदर केजी टू पीजी ऐसी शिक्षा का प्रतिन करने के लिए भी हमने नेने लिया है और जहां तक प्राइवेट एजूकेशन और सरकारी एजूकेशन है मिल करके और इस परकार का एक एजूकेशन का सिलसला आगे बढ़ाएं ताकि शिक्षा क्षेतर के लिए हरियाना का नाम आगे बढ़े और हरियाना जो है शिक्षा का हब बन सके इस परकार की सारी होजना, हमारे जी तरह डिपार्टमेंट अब भूब सब और हार एजुकेशन काउंसिल, जिसके चेर्वन हमारे बीके कुठेला जी है, इन लोगों ने मिल करके इसके चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए सारे पतन किया है। क्यों कहीं कि समाज की परकी जिम्मेदारी दी बात के रहे या फिर हमारे बेस्पे केंद्रिक सिक्षाने के लिए बात के लिए क्या परक देखते हैं। प्लेवे स्कूल्स, चारजार प्लेवे स्कूल्स का जो गोशना की थी, एकजार प्लेवे स्कूल्स तो बन चुके हैं। प्लेवे स्कूल्स को चलो करेंगे, आगे फिर चारजार का टार्गेट हम पूरा करेंगे। सब्जेक्ट की वज़ा है, मल्टिपल जो सब्जेक्ट्स हैं, ताके मनुश्य का ओराल विकास होना चाहिए। वरना किसी एक फिल्ड में जब नौजवान पढ़ाई करके और उस दिशा में चल पड़ता है, तो उसको दूसरे विशों का ग्यान नहीं होता है। करियर बनाने के लिए वो शिक्षा को शिक्षा के तरह में बदल करके जा सकता है। पहले मानों तीन मंत्री थे तो आज अगर दो हैं बाद में हम ये भी कह सकते हैं के शिरी भुवेंदर यादव वो भी ले दे करके रहने वाले तो हरीणा के ही हैं। बले वो राजसवाद से वो राजस्तान से बने होंगे लेकिन हरीणा के निवासी हैं तो उस नाति से तीन के तीन हो जाते हैं। कोई कठना जी नहीं है फिर भी सारा देश अपना है और देश के ही मेंबर पार्लेमेट्स में से भारेजिंदा पारटी है जो हमारी सयूगी दल हैं उन से मिल करके मन्तिर बनाया है और मैं समझता हूं कि जोने ने ने किया कि बहुत अच्छा यंग टीम आई है कुछ रन्निति की विशे होते हैं और रनीतिक की बताया नहीं जाते हैं जब हो जाते हैं तो पता लगते हैं प्राइवेट स्टूल है वो अपने डंग से अच्छा कुछ करते हैं सरकारी स्कूल अपने डंग से अच्छा कुछ करते हैं जैसे मने बताया कि हमने तीन से पांच में प्राइमरी स्कूल के अलग से यह अच्छा किया जाए इसके लिए हमने जो रेजिनेशन स्कूल बनाए हैं इसके अदर हम साइंस जो है ज़्यादा स्कूलों के इंदर खोल रहे हैं अभी तक साइंस के उपर उतना आकर्शन जितना होना चीए था वो नहीं था लेकिन अब हर एक जो 11-148 हमारे कलस्टर्स हैं उन कलस्टर्स में एक कलस्टर में एक साइंस का स्कूल जरूर हो ऐसी हमने योजना बनाई है तो शिक्षा के स्तर को कैसे उचा किया जाए उसकी गुनोता को कैसे बढ़ाया जाए अब सरकारी स्कूलों में भी प्राइविट स्कूलों से घान जाला दे रहे हैं बलकि अगर यह कहूं तो पिछले वर्ष में चाहे वो कोविड कारण रहा जाए कोई भी कारण रहा इस बार को जो है यह अबर लिए